बहुत भारी है, इसका वजन ना उठाना वाकई में बहुत टफ लग रहा है।
ये रोटियां हैं,
इसमें हमारी रोटियां हैं जी, और रोटियों की भी पैकेट आप गिनते जाओ, एक दो और एक ये तीन है।
तीन है।
स्वागत है जी आप सबका Chatora Point की एक और नई वीडियो में।
भाई आज हम ट्राई करने वाले हैं रॉयल फैमिली थाली जो आई है Apna Dhaba से।
भाई ये भी जो है ना एक तरह से बुफे Party Pack वाली वीडियो है। इससे पहले ऑलरेडी हम आपके साथ दो वीडियो शेयर कर चुके हैं और हमने ना प्लेलिस्ट बना दी है,
हाँ प्लेलिस्ट बना दी, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
मतलब पाँच से छः वीडियो जो है ना आपको उसके अंदर मिल जाएंगी। अब इसके अंदर ना इतना कुछ है, मुझे ऐसा लगता है कि ये तीन से चार लोगों या पाँच से छः लोगों के लिए, चार से पाँच लोगों के लिए
इतना तो है क्योंकि भाई पैकेट बहुत भारी है।
बहुत भारी है। इसका वजन ना उठाना वाकई में बहुत टफ लग रहा है। आपको दिखाते हैं इसके अंदर क्या क्या आया, और मैं आपको बता रहा हूँ भाई, जब मैं आपको इसका प्राइस बताऊंगा ना आप खुश हो जाओगे, क्योंकि बाकी तो टेस्ट के ऊपर भी डिपेंड करता है।
हाँ।
खोलते हैं, आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर आया क्या क्या है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर।
और दोस्तों के साथ शेयर कर देना।
तो जी सबसे पहले तो इसको ओपन करते हैं जी, और इसके अंदर भी ना इन्होंने अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से भाई चीज़ों को अलग-अलग पैक कर रखा है।
हम्म।
दो ये हो गए जी, और इसमें आपको मिलेगी जी ये छः सौ साढ़े छः सौ एम एल की कोल्ड ड्रिंक भी है भाई।
साढ़े छः सौ एम एल की कोल्ड ड्रिंक भी है।
तो मतलब ये ना मुझे ऐसा लग रहा है कि फुल Party Pack जो होता है ना, फुल कंप्लीट कॉम्बो है, क्योंकि इसके अंदर हर चीज़ का ना उन्होंने ध्यान रखा है।
हम्म।
अब एक एक करके ओपन करते हैं। सबसे पहले यही वाला खोलता हूँ, ये ज़रा थोड़ा सा ना बड़ा लग रहा है, इसको ओपन करते हैं जी। और इसको ओपन करें जी, कैंची से ही इस्तेमाल करना पड़ेगा इसको। ये तो मुझे लग रहा है पापड़ है।
ये रोटियां हैं,
इसमें हमारी रोटियां हैं जी, और रोटियों की भी पैकेट आप गिनते जाओ, एक दो और एक ये तीन है।
तीन है।
साथ में जी हमें मिला है रायता, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
हम्म।
और भाई चार पीस गुलाब जामुन भी हैं यार, ये मैंने कहते उसमें नहीं पढ़ा था ना भाई, ये सही आ गई चीज़ यार।
चार गुलाब जामुन, सही है भाई। मैंने भी नहीं पढ़ा था।
अब सेकंड वाला पैकेट खोलते हैं जी, इसमें भी आप देखते जाओ साथ के साथ क्या क्या आ रहा है। ये हमारा एक पैकेट इसमें ये आया है जी, इसको भी अभी ओपन करके दिखाएंगे। और एक सब्जी ये आ गई जी, और इसमें ना इन्होंने मेंशन कर रखा था कि सब्जी जो है आपको 500 एम एल मिलेगी, और देखते हैं कितनी आई है, ये हमें देखना पड़ेगा।
एक सब्जी आ गई। हम्म।
वैसे तीन थी मेरे ख्याल से जो उन्होंने मेंशन कर रखा था, है ना।
तीन है बॉक्स, एक वो है, एक दो और है।
एक ये हो गया जी, एक दो और ये तीन, तीन सब्जियां 500 एम एल, 500 एम एल, 500 एम एल।
हाँ।
साथ में इधर आ जाओ जी, ये आई है जी सलाद जिसमें खीरा और प्याज है, और ये अचार भी है,
ये आ गया जी अचार। अच्छा पैकेजिंग बिल्कुल Apna Dhaba, ढाबा नाम है तो ढाबे जैसी लग रही है।
हाँ, और ये साथ में कोई चटनी आई है, इसको मैं बाद में खोलूंगा क्योंकि ये ना मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कहीं लीक ना हो जाए।
ये इमली की चटनी लग रही है। हाँ।
सबसे पहले ओपन करते हैं जी, सब्जियां आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हमारी सब्जी आया है जी कढ़ाई पनीर।
लुक तो अच्छी लग रही है भाई।
भाई लुक तो वाकई में अच्छी लग रही है, काफ़ी सही लग रहा है। पनीर के पीसेस देखे ज़रा निकाल के। अरे वाह, क्या खुशबू आई है ना, प्रॉपर
बढ़िया है भाई, खुशबू बड़ी कमाल की आई है। और ग्रेवी देख रहे हैं क्या गाड़ी है,
बहुत अच्छी ग्रेवी लग रही है। पनीर के पीसेस काफ़ी अच्छे लग रहे हैं, शिमला मिर्च वगैरह जो कैप्सिकम होती है वो भी अच्छी नज़र आ रही है।
हम्म।
तो भाई बढ़िया लग रही है, ग्रेवी काफ़ी अच्छी लग रही है और खुशबू ना बहुत अच्छी आई है।
बहुत अच्छी आई है।
तो जी अब नेक्स्ट बॉक्स जो है ना, इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। एक तो सब्जी थी और एक दाल थी। यह है जी हमारी दाल मखनी, ये भी क्वांटिटी सेम 500 ml है और इसकी लुक तो ठीक लग रही है, लेकिन ना बहुत ज़्यादा अच्छा नीचे गाढ़ी गाढ़ी हुई हुई है।
हम्म।
ये देख रहे हैं अंकल, हल्की हल्की सी तरी है, ऊपर बटर भी नज़र आ रहा है, हल्का हल्का सा डाला हुआ है।
ऊपर पतले पतले वो तरी थी,
बाकी भाई इसमें ना ये बिल्कुल वही है, देख रहे हैं ढाबे स्टाइल वाला ही है,
ढाबे वाला खाना है ये, वो पैन में तड़का जो लगा के बनाते हैं।
हाँ भाई तभी तो खुशबू भी तो एग्जैक्ट वैसी आ रही है और बहुत बढ़िया लग रही है यार।
हाँ।
हरी मिर्चें वगैरह डली हुई हैं, भाई साहब मज़ा आने वाला है, मैं आपको बता रहा हूँ।
टेस्ट अच्छा हुआ तो मज़ा आ जाएगा, मज़ा आ जाएगा सेम बिल्कुल।
अगर टेस्ट बढ़िया हो ना पंकज, फिर तो बल्ले बल्ले है ना। तो जी तीसरा डब्बा भी जो है ना आपको ओपन करके दिखाते हैं जी। अब इसमें जो है ना हमारे पास आई है जी चाप मसाला, मतलब ज़्यादातर निकलती है मिक्स वेज, लेकिन इसमें इन्होंने जो है ना चाप मसाला दिया है।
चाप मसाला, हम्म।
और भाई सही बता रहा हूँ पंकज, सबसे मस्त लग रही है मेरे को तो इसकी ग्रेवी देख के ना भाई, सही बता रहा हूँ दिल खुश हो गया है।
सबसे मस्त लग रही है ये मेरे को। हाँ।
बाकी चाप के पीसेस देख लो जी, ये नहीं है कि एक दो हो, पूरे डब्बी जो है ना भरी हुई है भाई चाप के पीसेस से।
भरी हुई है,
बाकी ग्रेवी इसकी वाकई में कमाल की लग रही है यार।
मतलब ये समझ लो कि आपको पंद्रह सौ एम एल तो सब्जी मिलने वाली है,
पंद्रह सौ एम एल यार काफ़ी होती है मेरे ख्याल से, है ना।
खुली होती है।
आराम से देख, ये दो लोगों के लिए भी हो ना, दो ये हो गए, दो दाल के लिए हो गए, दो ये हो गए, तो मैं पांच लोगों का, हाँ बड़े आराम से।
हाँ। दो ये और दो ये, छः लोगों के लिए सब्जी हो गई है।
तो ये नेक्स्ट जो है ना मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। इसमें ना इन्होंने मेंशन कर रखा था कि वेज बिरयानी मिलेगी। अब देखते हैं भाई कि बिरयानी है कि पुलाव है, वो तो खोलने पे पता चलेगा। करें भाई ओपन, देखिए भाई इसकी लुक कैसी आई है।
कर।
लग तो अच्छे रहे भाई
अच्छा है तो भाई ये पुलाव है, मगर क्वांटिटी अच्छी है भाई।
भाई लेकिन एक बात बताऊं, थोड़ी थोड़ी लुक ना इसकी भाई बिरयानी जैसी लग रही है।
हम्म। इन्होंने ना राइस के कलर को चेंज कर रखा है, वो बिरयानी की तरह ना दो कलर वाला बना रखा है।
हम्म बिल्कुल भाई पंकज, खुशबू भी ना काफ़ी हद तक बिरयानी वाली ही है भाई।
हाँ। बढ़िया भी मज़ा आ जाएगा।
ये पुलाव नहीं है। मैं आपको इसकी क्वांटिटी ज़रा दिखाता हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि ये ना आराम से 700-800 ml के आसपास की क्वांटिटी है भाई, बहुत आराम से है।
है। हम्म।
ये देख रहे हो, ये प्लेट भर गई आराम से, अभी इसमें और आ जाएगा।
हाँ। अभी हाफ हुआ ये तो,
अभी ये हाफ हुआ है और एक ये हमारी छोटी प्लेट मुझे लगता है बड़े आराम से और तैयार हो जाएगी।
और तैयार हो जाएगी,
तो कुछ 700-800 ml तो बड़े आराम से ये भाई बिरयानी इन्होंने दी है, सही लग रही है मुझे, क्वांटिटी सही लग रही है ना,
बहुत आराम से है। सही है भाई, क्वांटिटी भी सही है और लुक भी अच्छी लग रही है।
लुक भी काफ़ी अच्छी लग रही है। आप देखो मटर है, गाजर है, बीन्स हैं, काफ़ी अच्छे है। और दो कलर के जो है ना राइस भी नज़र आ रहे हैं, है ना, बहुत बढ़िया लग रहा है यार।
हम्म बढ़िया है भाई।
तो भाई देखते हैं जी इसमें अब रोटियों में हमें क्या क्या मिला है जी। दो तो हमें इसमें आए हैं जी ये लच्छा पराठा। ओ भाई साहब लच्छा पराठे का साइज़ देख लो यार, काफ़ी अच्छा लग रहा है।
लच्छा पराठा भी भारी लग रहा है भाई। हम्म
ऊपर धनिया वगैरह लगा हुआ है, बहुत बढ़िया लग रहा है यार।
बढ़िया लग रहा है भाई।
और फर्स्ट क्लास तंदूरी लच्छा पराठा है, बढ़िया लग रहा है भाई, बहुत ही बढ़िया।
हाँ।
नेक्स्ट मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ भाई, ये आए हैं जी हमारे बटर नान।
बटर नान।
भाई साहब ये भी बढ़िया सही लग रहे हैं। और ये ना थोड़ी बहुत स्टफिंग वाले हैं क्या?
नहीं,
नहीं, प्लेन है भाई। और इसके ऊपर भी सेम उन्होंने धनिया वगैरह लगा के दिया हुआ है।
और दो पीस हैं भाई ये भी,
और दो नान हमारे पास आए हैं। तो भाई दो तो हो गए लच्छा पराठा, दो हो गए जी नान। और इसमें क्या आया ये भारी लग रहा है मेरे को। इसमें आए हैं जी हमारी, और ये आलू नान आए हैं भाई।
दो आलू नान। हाँ।
मैं वही कह रहा हूँ स्टफिंग वाला कुछ लिखा तो हुआ था। आप ये देख लो इसके अंदर आलू की स्टफिंग है, बढ़िया लग रहा है यार, है ना।
बढ़िया भाई।
अब इसमें क्या था ये भी दिखा देता हूँ मैं आपको। इसमें आया जी हमारा पापड़।
हाँ सिंगल पापड़, ये कम है।
ये क्यों एक दिया यार? <laughs> ये कम से कम तीन चार तो देने चाहिए थे,
हाँ ये चीज़ में इन्होंने कंजूसी कर दी।
थोड़ी सी कंजूसी कर दी। और अब आ जाओ जी यहाँ रायते पे। रायता जो है ना इन्होंने मेंशन नहीं कर रखा था कि कितना आएगा। मुझे ऐसा लग रहा था कि ये भी शायद 500 ml आना चाहिए था, लेकिन चलो जितना आया है
फिर भी ठीक है, ढाई सौ तीन सौ एम एल है।
300 ml आराम से है। बूंदी रायता है, बाकी धनिया वगैरह जीरे का तड़का लगा हुआ है, तो बढ़िया ही लग रहा है। थोड़ा सा खट्टी खट्टी सी महक आ गई है इसके अंदर, वो खटास जो आती है ना दही की, वैसी वाली महक इसमें आ गई है।
हम्म
और जी लास्ट हमारा बॉक्स जी रह गया है हमारा मीठे का। अब इसमें जो है ना मैं आपको एक बात बताता हूँ, इन्होंने तो भेज दिया हमें चार गुलाब जामुन, जो मैं देख के खुश हो गया।
हाँ मगर डिस्क्रिप्शन में लिखा होता है कि पाँच सौ एम एल खीर आएगी।
500 ml खीर आती ना यार पंकज, तो मज़ा आ जाता यार, है ना।
सही में उसमें लिखा होता है स्पेशल बादामी खीर।
बाकी भाई आप पूरा पैकेज देखो, मुझे नहीं लग रहा कि इसके अंदर जो है ना किसी भी एक चीज़ की भी कमी है। यहाँ आ जाओ, रोटियां हैं भाई, लच्छा पराठा, तो ये स्टफ वाला।
बटर नान है, आलू नान है, पापड़ है, सलाद आ गई, चाप की सब्जी आ गई, दाल मखनी, कढ़ाई पनीर, रायता, कोल्ड ड्रिंक, दो प्लेट बिरयानी, सलाद, गुलाब जामुन।
भाई आप बताओ यार आपको क्या लगता है, और मैं आपको इसका प्राइस बताऊँ ना भाई।
प्राइस अभी नहीं बताएंगे, प्राइस आप कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है कि इसका प्राइस क्या होगा।
चलो अभी आप लोग जो है ना एक मिनट वीडियो को पॉज करो और प्राइस मेंशन करो कि आपको क्या लगता है कि इस पैकेज का प्राइस क्या होगा।
बाकी हम प्राइस टेस्ट करने के बाद बताएंगे।
तो जी टेबल हमारा रेडी हो गया है जी, और हम सबसे पहले जो है ना लच्छा पराठा टेस्ट करने लगे जी दाल मखनी, दाल मखनी के साथ भाई।
दाल मखनी के साथ।
और लग तो अच्छी रही है जी, अब टेस्ट कैसा है करें पंकज?
हम्म
चलो जी।
भाई दाल तो स्वाद है, माना है ये एक तरह से तड़के वाली दाल, उसमें क्रीम मक्खन वगैरह डाल के ना इसको दाल मखनी बनाया हुआ है।
देखो इन दोनों में से जो है ना ज़्यादा जो फ्लेवर आया ना वो आया भाई लच्छा पराठा में से, काफ़ी अच्छा सॉफ्ट और नरम बना हुआ है।
हम्म
दाल ना मुझे लगता है एक बार ना हल्की सी ऐसे चम्मच से टेस्ट करनी पड़ेगी, इसका एग्जैक्ट फ्लेवर पता नहीं चला।
हम्म तड़के वाली दाल है ये,
एग्जैक्ट जैसा पंकज ने कहा, फ्राई पैन में जैसे वो गर्म करने से पहले, देने से पहले कस्टमर को तड़का मारते हैं ना, हरी मिर्च, हाँ काफ़ी कुछ है इसमें, हरी मिर्च, प्याज, टमाटर का अच्छे से तड़का लगा के तैयार करिए, वो तड़के का फ्लेवर आ रहा है।
इसमें चने की दाल वगैरह सब कुछ है। हम्म बिल्कुल
वैसी वाली दाल मखनी नहीं है जैसा आप उम्मीद करते हो, लेकिन भाई स्वाद है।
स्वाद है,
सबसे अच्छी बात पता है क्या लगी है, मिर्च मसाले ना बैलेंस है, तेज नहीं है, है ना।
बढ़िया लग रही है, सही है। हाँ कढ़ाई पनीर ट्राई करते हैं।
आप क्या ट्राई करें पंकज? लेकिन नान के साथ करेंगे यार, नान जो है ना काफ़ी अच्छा लग रहा है भाई।
ठीक है।
और देख लो तकरीबन आधा एक घंटा हो चुका है, बड़े आराम से ब्रेक हो रहा है।
हाँ नरम है,
कढ़ाई पनीर के साथ करते हैं तो जी टेस्ट करते हैं अब इसको। देखो जी नान जो है ना थोड़ा सा ठंडा होने के बाद हाथ से तोड़ते हैं तो ऐसा लग रहा था कि नरम है, लेकिन हल्का सा चिड़ा हो गया है, थोड़ा सा ज़्यादा चबाना पड़ रहा है।
चिड़ा हो गया। हम्म
लेकिन भाई दाल मखनी से भी ज़्यादा स्वाद ना मुझे ये कढ़ाई पनीर लगी है,
कढ़ाई पनीर स्वाद है, फ्लेवर बड़े अच्छे आ रहे हैं, शिमला मिर्च वगैरह सब कुछ बढ़िया डली हुई है, पनीर भी सॉफ्ट है, अच्छा है।
बहुत अच्छा है यार। मतलब इसके अंदर जैसा आप कढ़ाई पनीर एक ढाबे वाले स्टाइल से एक्सपेक्ट करते हो ना,
हम्म ये दो चीज़ें ट्राई करनी, इससे पता चल गया ये पूरा पूरा खाना ना ढाबा स्टाइल है, जैसे कि नाम है Apna Dhaba.
तो जी आलू नान के साथ जो है ना हम ट्राई करने लगे हैं जी चाप मसाला।
चाप मसाला,
और इसकी एक बढ़िया सी बाइट लेते हैं जी, थोड़ी सी चाप, थोड़ी सी ग्रेवी, और नान इतना सॉफ्ट है, टूट गया।
आलू डले होने से सॉफ्ट हुआ हुआ है।
करे टेस्ट,
हाँ ये बहुत स्वाद है भाई।
बहुत मज़ेदार है। यहाँ पे जो नान इतना थोड़ा सा चिड़ा हो गया था ना, ये आलू की स्टफिंग वाला तो भाई साहब मक्खन हुआ हुआ है यार।
हम्म हल्का सा आलू डला है, कोई बहुत ज़्यादा नहीं डला, मगर नान बहुत सॉफ्ट हुआ हुआ है,
और चाप भाई साहब मैं आपको बता रहा हूँ अल्टीमेट टेस्ट है।
एकदम बढ़िया मसालेदार है।
इसका टेस्ट यहाँ था, इसका टेस्ट थोड़ा सा हायर हो गया, और चाप का लेवल ना भाई यहाँ पर है, क्या मसालेदार है, चाप एकदम ना मेल्ट हो गई है ना,
सही में चाप मेरे को सबसे ज़्यादा स्वाद लगी है। हम्म जो इसकी ग्रेवी मसाला तड़का तैयार हुआ है ना, कमाल का है भाई,
बहुत बढ़िया यार, मजा ही आ गया, नेक्स्ट लेवल भाई।
बहुत बढ़िया।
तो भाई पानी पीते पीते ध्यान आया कि हमारे पास जो है ना कोल्ड ड्रिंक भी है और हम बार बार भूल जाते हैं, बाद में पियेंगे।
उसको बाद में पियेंगे।
अब बारी है जी ये बिरयानी या पुलाव, ये तो खाने में पता चलेगा।
बिरयानी ट्राई करने की,
खुशबू इसमें से ना प्रॉपर बिरयानी वाली आ रही है। करें हम्म
चल करें।
अल्टीमेट टेस्ट है भाई, मज़ा ही आ गया।
भाई टेस्ट तो कमाल का है पुलाव, मगर ना इसको बिरयानी की तरह बनाने की पूरी कोशिश की हुई है। केवड़े वगैरह का, मसाले वगैरह का प्रॉपर फ्लेवर आ रहे हैं।
मतलब इसमें ना बिरयानी मसाला जो है ना वो यूज़ किया गया है, केवड़ा जैसे पंकज ने बोला वो फ्लेवर डाला हुआ है, और राइस भी जो है ना काफ़ी अच्छा तैयार हुआ हुआ है।
हम्म।
मतलब ना, मतलब कच्चापन नहीं लग रहा राइस में।
कच्चापन नहीं लग रहा और टेस्ट ना काफ़ी अच्छा आ रहा है। मतलब ये रूखी बिना सब्जी वगैरह का ट्राई की जा सकती है।
हाँ, इसके साथ कोई हमें रायता वगैरह की सब्जियों की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही हम बड़े आराम से खा पा रहे हैं।
हम्म।
इसके बाद रह गया पंकज रायता, है ना, टेस्ट करते हैं जी रायता।
रायता और गुलाब जामुन
हम्म।
थोड़ा थोड़ा खट्टा हो चुका है।
एक ना नज़र पट्टू वाली चीज़ होती है ना, ये वो है रायता का। जब ढक्कन ही खोला था ना तभी उसमें से ना थोड़ी सी खट्टेपन की हमें वो आ गई थी खुशबू सी।
हम्म। और बिल्कुल प्लेन है, कोई जीरे वगैरह का किसी भी चीज़ का कोई फ्लेवर नहीं आ रहे, डला हुआ है फ्लेवर नहीं है मगर।
लेकिन दिख तो रहा है यार पंकज इसमें जीरा बहुत ज़्यादा फ्लेवर नहीं है, जीरे का तड़का ज़रूर लगा हुआ है।
हम्म।
एक्चुअली ना वो सारा फ्लेवर ना खटास ने मार दिया, इसकी वजह से जीरे का पता नहीं चल रहा, खट्टा थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया है।
हाँ।
क्या रह गया पंकज?
अब गुलाब जामुन रह गए।
चल ठीक है, वो भी टेस्ट करते हैं। तो जी गुलाब जामुन जो है ना भाई वो ट्राई करते हैं, लग तो काफ़ी सही रहा है भाई, बाकी तो टेस्ट पता चलेगा। इसको टेस्ट करते हैं जी, आ जाओ करे भाई टेस्ट।
हम्म।
मज़ा आ गया भाई साहब, मैं आपको बता रहा हूँ।
मज़ेदार
पहले तो ये खाना खा के ही दिल खुश हो गया था कि
गुलाब जामुन है तो स्वाद, मगर ना मैं एक्सपेक्ट खीर कर रहा था, सही बताऊं तो।
मेरे को भी ना मन में खीर ही था, लेकिन फिर भी ना मैं इससे भी बहुत खुश हूँ।
सही है। हाँ, चार पीस दे दिए तो सही लग रहा है, अगर दो निकलते ना तो फिर लगता है कि कम है।
फिर लगता कि थोड़ा सा कम है। अब ना मेन मुद्दे पे आते हैं भाई, आप लोगों ने थोड़ा थोड़ा सा तो उम्मीद लगा ली होगी कि इसका प्राइस क्या होगा, एग्जैक्ट प्राइस क्या है पंकज पता भाई।
हम्म। भाई इस बुफे का हमने पे किया five hundred fifty seven rupees, actual price था इसका सेवन नाइन्टी नाइन।
तो ये क्या लगता है आपको पाँच सौ सत्तावन रुपये में आपको ये खाना सफिशिएंट लग रहा है कि नहीं लग रहा है, या तीन से चार लोगों का आपको क्या लगता है कि ये खाना पूरा होगा कि नहीं होगा भाई?
बाकी भी मेरे को तो लगता है कि इतने लोगों को आराम से पूरा हो जाएगा और बाकी टेस्ट वगैरह भी ठीक है। ढाबा स्टाइल फूड है, रेस्टोरेंट स्टाइल इसको बिल्कुल भी मत समझना।
मतलब वैसी उम्मीद मत लगाना कि फाइव स्टार होटल या आ, कोई
अच्छे फाइन डाइन रेस्टोरेंट जैसा फूड हो, ये ढाबा जैसे कॉलोनियों में बने होते हैं उस तरीके का फूड है।
हमें टेस्ट काफ़ी अच्छा लगा, ये हमारा एक्सपीरियंस था जो हमने आपके साथ शेयर किया।
हम्म।
बाकी हो सकता है भाई आपका अपना टेस्ट है, आपको कैसा लगता है ये तो आप मंगवाओगे खाओगे तो उसके बाद हमें बताओगे।
बाकी आपको क्या लगता है कि इस प्राइस के अकॉर्डिंग ये वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं है, कमेंट करके ज़रूर बताना।
इस वीडियो को दोस्तों यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई बाय Bye.
Bye bye.
और यार अगर वीडियो अच्छी लगी ना तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ।